Hello my dear students, I am Ashu R Lawania from My Legal Code eLearning again. Legal aptitude legal reasoning का नेक्स्ट लेक्चर आपके सामने है। अगर आप नए हैं तो आप जाइए प्रीवियस लेक्चर्स को देखिए and watch them completely to understand in the best way. If you are sincere to your career, obviously you need to go for previous lecture first. Okay, तब यहां पर आइए तो और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो यहीं से हम स्टार्ट करते हैं अगला lecture legal aptitude legal reasoning का। देखिए आपकी स्क्रीन पर आपको पता होगा, मैंने लास्ट प्रीवियस लेक्चर में आपने देखा है कि मैंने एक क्वेश्चन पूछा था जो आपको खुद अटेम्प्ट करने के लिए दिया था। I hope आप सबने बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा, क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूं, आपको step by step best way में समझा रहा हूं। ठीक है, फिर भी यहां पर मैं डिस्कस कर देता हूं इसको। देखिए इसमें क्वेश्चन था, क्या ए चीटिंग बाय पर्सोनेशन का दोषी है, मतलब कि A is guilty of cheating by personation. Cheating सब समझ जाते हैं, धोखेबाजी होता है, लेकिन इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि IPC Indian Penal Code section 416 धारा 416 में बात की गई है चीटिंग बाय पर्सोनेशन। ये क्या होता है मैंने आपको पहले बता दिया था, एक मिस आइडेंटिफिकेशन होती है, मतलब किसी की भी आइडेंटिटी को छुपा करके उसको गलत तरीके से रिप्रेजेंट करना। ठीक है, ज्यादा उसके लिए आप प्रीवियस लेक्चर्स देखेंगे तो आपको समझ में बिल्कुल आ जाएगा, यहां पर जरूरत ही नहीं है। अब इनके ऑप्शंस को देखते हैं by which we can go और approach to the most appropriate answer. Option A क्या कह रहा है? ऑप्शन ए कह रहा है कि ए गिल्टी नहीं है, ए दोषी नहीं है, क्योंकि ए तो अम्ब्रेला को लौटाने के लिए गया था, लेकिन वहां पर सी से गलती हो गई, गलती सी की है। देखिए this is very informal language, you can understand if you are going to an be an advocate, this is very general term. जैसे आस पास में आपने देखा होगा दो लोग एक दूसरे पर एलिगेशंस लगाते हैं, आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं बिना सबूत के, वैसी लैंग्वेज लग रही है। ठीक है, ये आपकी लैंग्वेज नहीं है। देखते हैं अगले ऑप्शंस देख लेते हैं, maybe you are getting the better option of this question. ठीक है, दूसरा ऑप्शन ये कह रहा है कि ए गिल्टी नहीं है क्योंकि वो अचानक उसके सामने ऐसी सिचुएशन आ गई कि वो डिसाइड नहीं कर पाया, वो सडन टेम्पटेशन का शिकार हो गया। ऐसा कुछ नहीं है, इससे कोई मतलब नहीं होता। आपको कोर्ट में जाएंगे, when you are facing the trial in the court then you will be dealt in some other manner. ठीक है, फॉर्मल मैनर में आपको डील करना होता है, वहां ऐसा नहीं कि आप बोल रहे हो मेरे साथ ये हो गया वो हो गया, नहीं, हर कोई आपकी सुनने के लिए नहीं बैठा है। ऑप्शन सी, देखिए सी में यह कहा गया है कि ए गिल्टी है क्योंकि उसको पता था, उसको पता था कि जो कुछ भी हो रहा है वो गलत हो रहा है और ये जो समझ करके मुझे अपना पार्सल दे रहा है मैं वो नहीं हूं, मेरे पास अम्ब्रेला गलती से आ गया है। I mean to say A was aware about everything, about even that mistaken identity. तो ए को सब जानते बूझते भी उसने दूसरे की आइडेंटिफिकेशन को लेकर के रिप्रेजेंट किया अपने आप को, तो यहां पर दोषी ए है। ये बहुत सही लग रहा है, अगले ऑप्शन की तरफ जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपके सेटिस्फेक्शन के लिए एक बार पढ़ देता हूं। लास्ट ऑप्शन के मुताबिक ए दोषी है क्योंकि हो सकता है कि वो पार्सल बी के लिए बहुत वैल्यूएबल हो, बहुत मतलब काम का हो। देखिए यहां पर मतलब ही नहीं है, वो चाहे पार्सल काम का हो या ना हो, मैंने आपको बताया था लीगल प्रिंसिपल के दायरे में सोचना है, इमोशंस को बीच में नहीं लाना है, आपको ओवरथिंक नहीं करना है। सीधी सीधी बात है, वो पार्सल उसका नहीं था, अब उस पार्सल में कुछ भी ना हो उससे कोई मतलब नहीं है। सो Finally C will be the right option of this question. आप चेक कर लीजिए कितनों का सही है। I hope 100% of students will be there, they have correct answer. Okay, अब आज के टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is mischief, another part under criminal law. ठीक है, Criminal Law जो है उसको मैं डिस्कस करा रहा हूं topic by topic. Legal aptitude, legal reasoning में जो क्वेश्चन आने वाला है Criminal Law के अंतर्गत, वो मिसचीफ। ओके, मिसचीफ आप जनरली जानते हैं, मिसचीफ का मतलब होता है शरारत करना। ठीक है, लेकिन इसको और लीगल टर्म में थोड़ा सा यूज करके देखते हैं। सेक्शन 425 ऑफ आईपीसी, आईपीसी का धारा 425 से डील करता है। और मिसचीफ होता क्या है, अगर मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जानबूझ करके किसी को हानि पहुंचाने के बारे में सोच रहा है या किसी को गलत तरीके से डैमेज करने के लिए सोच रहा है, उसमें पब्लिक भी हो सकती है या कोई इंडिविजुअल पर्सन भी हो सकता है, प्रॉपर्टी भी हो सकती है। ओवरऑल मिलाकर के किसी भी चीज को बेवजह प्रॉपर्टी को दूसरी की वैल्यू वगैरह सबको नुकसान करने की शरारत से या तो अटेम्प्ट करता है या उसने कोई नुकसान कर दिया है। ये सारी चीजें किसमें आती हैं? ये सारी चीजें शरारत, और इंग्लिश में बोलते हैं, लीगल टर्म में बोलते हैं मिसचीफ। ठीक है, मिसचीफ में आता है। और इसके पनिशमेंट की जब भी बात करते हैं तो याद रखिएगा सेक्शन 426 ऑफ आईपीसी। ठीक है, ये डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब हम क्या करते हैं, अब इससे आगे चल करके कुछ और पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं, इलस्ट्रेशंस या एक्सप्लेनेशंस भी बोल सकते हैं उनके थ्रू। देखिए नंबर वन याद रखिएगा कि आप अगर ये कोई जरूरी नहीं है कि जो ऑफेंडर है, जो मिसचीफ करने वाला है, उसने किसी का लॉस कर ही दिया हो या किसी प्रॉपर्टी को डैमेज कर ही दिया हो। इसमें सीधी सीधी बात है, ये एक एक्ट है। अगर आपका इंटेंशन, अगर कोई इंटेंशन ऐसा है कि आप किसी की प्रॉपर्टी, किसी पर्सन या पब्लिक में कहीं पर भी एक ब्राउल क्रिएट करना चाहते हो या परेशान करना चाहते हो किसी को बेवजह और कोई मतलब किसी भी तरीके का नुकसान करते हो प्रॉपर्टी या किसी पर्सन को, तो भले ही आप भले ही पकड़े जाते हो तो आप वो नुकसान कर भी ना पाए हो, लेकिन अगर आपका इंटेंशन ये था कि आप कोई अटैक करने वाले थे या कोई भी किसी तरीके का डैमेज टू द प्रॉपर्टी या पब्लिक करने वाले थे, तो आपके इंटेंशन को जानकर ही आपको रोका जा सकता है and you will be called under the mischief. ठीक है, आपको मिसचीवस एक्ट के लिए पकड़ा जा सकता है। दूसरा पॉइंट याद रखिएगा कि मिसचीफ एक एक्ट होता है। ठीक है, शरारत जो होती है, मिसचीफ जिसको हम लीगल टर्म में बार बार यूज कर रहे हैं, वो एक एक्ट होता है। अगर आप चाहें तो अपनी ही प्रॉपर्टी को क्यों ना हार्म कर रहे हो, आप अपने ही लोगों को क्यों ना हार्म कर रहे हो, कुछ भी हो, mischief is mischief. You can not say that I am going to harm my own persons and property so I will not be liable for this. ये नहीं होता है लीगल टर्म में। अगर आप अपनी भी प्रॉपर्टी को बेवजह नुकसान कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो भी आप मिसचीवस एक्ट के अंडर में आएंगे। कहने का मतलब यह है कि ये मिसचीफ जो होता है ये सिर्फ एक एक्ट को दर्शाता है। ठीक है, अब वो चाहे अपनी प्रॉपर्टी या पब्लिक के या पर्सन के अगेंस्ट करो या किसी दूसरे के। ठीक है, ये दो पॉइंट मैंने आपको समझा दिए हैं। अगर पूरे तरीके से अभी भी नहीं समझ में आया, वैसे तो आ गया होगा, तो डोंट वरी, आगे आपको पता है कि मैं एग्जाम्पल्स के थ्रू लेक्चर खत्म होने से पहले सब कुछ क्लियर कर देता हूं, तो don't panic, just keep watching my lecture. यहां पर आप ये दो पॉइंट्स जरूर याद रखिएगा एवरी टाइम कि देखिए, अगर आपका इरादा है और आपको नॉलेज है कि आप किसी का लॉस या प्रॉपर्टी को किसी को डैमेज करने जा रहे हो, डैमेज मतलब पर्सन के अगेंस्ट भी हो सकता है, प्रॉपर्टी के अगेंस्ट भी हो सकता है, इन दोनों में से अगर किसी के लिए भी लॉस क्रिएट करने जा रहे हो या डैमेज क्रिएट करने जा रहे हो और आप इस बात को जानते हो, तो एक तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है to declare the mischief, okay. और दूसरा पॉइंट ये होता है कि अगर आपके एक्ट से किसी भी प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है या वो घट जाती है या वो खत्म हो जाती है प्रॉपर्टी, तो भी आप मिस्चीवस एक्ट के दोषी पाए जाएंगे। मैं बार बार आप कह रहा हूं तो आप अपने ऊपर मत ले जाना literally, okay. This is about, you can understand better. So jokes apart, अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका एग्जाम्पल एज ऑलवेज, ठीक है। अब यहां पर देखिए आपके सामने अगेन लीगल प्रिंसिपल है फ्रॉम मिसचीफ। अब इसको आप पढ़ेंगे, देखिए इसमें क्या कहा गया है। इसमें कहा गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसका इरादा है कि पब्लिक या किसी भी पर्सन, पब्लिक प्रॉपर्टी या किसी भी पर्सन को डैमेज करना है और उसको ये बात पता भी है, ठीक है, और उसके एक्ट की वजह से प्रॉपर्टी को डैमेज भी हो जाता है या डिस्ट्रक्ट मतलब कि विनाश हो जाता है उस प्रॉपर्टी यानी कि संपत्ति को, तो ऐसी कंडीशन में सीधी सी बात है उसे मिसचीफ कहा जाएगा। उस एक्ट को क्या कहा जाएगा? मिसचीफ, ठीक है। ये आपके सामने लीगल प्रिंसिपल और एज ऑलवेज अब हम सॉल्व करेंगे फैक्चुअल सिचुएशंस को देख के and we will try to approach the most appropriate answer as always, ठीक है। अब इसके फैक्चुअल सिचुएशंस को देखते हैं। फैक्चुअल सिचुएशन को जब देखते हैं तो यहां पर सीधी बात है, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, premium private limited, as is on the screen, okay. तो वहां के वर्कर्स क्या करते हैं कि अपनी कुछ डिमांड रखते हैं बोनस वगैरह को हायर करने के लिए। ये जनरली होता है, वर्कर्स जो होते हैं कंपनी में अपने बोनस को लेकर ज्यादा स्ट्राइक करते हैं, तो वहां पर स्ट्राइक पर बैठे हुए थे। लेकिन उसमें क्या होता है कि वो शांतिपूर्ण, आपको पता होगा, आपने बहुत सुना होगा कि peaceful protest is allowed under a democracy, ठीक है। आप किसी को नुकसान नहीं कर सकते, पब्लिक प्रॉपर्टी इनको नुकसान करेंगे तो वो पीसफुल प्रोटेस्ट नहीं रह जाता है and you will not have any place of this kind of protest in democracy. आप लोकतंत्र में ऐसे प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। तो यहां पर क्या होता है कि जब तक जो धरना था या प्रोटेस्ट था वो बिल्कुल शांतिपूर्वक चल रहा था, उनमें से एक वर्कर है मिस्टर चंद्रा नाम का, उसने फटाफट क्या किया, एक पत्थर का टुकड़ा उठाया, फेंक के मारा कंपनी में। कंपनी का एक कॉस्टली ग्लास, एक कांच लगा हुआ था बहुत जबरदस्त डेकोरेशन वाला, और वो टाइम टूट गया बिल्कुल, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है कि जब वो ग्लास टूट गया, अब कुछ कंडीशंस बनती हैं। Now it's your time to get the most appropriate answer that what must be done with that mister Chandra named worker, okay. तो देखिए ऑप्शंस को देखेंगे, सबसे पहले बात यह आती है कि चंद्रा का जो काम था, पहला ऑप्शन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं, चंद्रा का जो एक्ट था वो जस्टिफाइड है, सही है, क्योंकि एम्प्लॉयर कंपनी जो है वो उनके साथ गलत तरीके का व्यवहार कर रही है, इसी के लिए उनको बोनस देना चाहिए। ये क्या है? नथिंग, नो टेक्निकलिटी, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। Chandra has committed the offence of mischief. Chandra ने ऑफेंस किया है, मतलब अपराध किया है, किसका, मिसचीफ का, ठीक है। ये बिल्कुल लैंग्वेज अप टू मार्क है, लेकिन हम आगे और देखते हैं। चंद्रा जो वॉज ऑन स्ट्राइक, देखिए चंद्रा क्या कह रहा है, ये स्ट्राइक पर है विद अदर वर्कर्स, उन सब के साथ जो और भी वर्कर्स हैं उनके साथ, तो उसको इम्यूनिटी मिली हुई है कि वो कुछ भी करेगा तो उस पर कोई भी तरीके का केस नहीं चलेगा। देखिए ऐसा नहीं होता है, आप individually, you are individually responsible for such act, okay, this kind of acts अगर आप इंडिविजुअली करते हैं तो आपको इंडिविजुअली भी दोषी ठहराया जा सकता है मिसचीफ के लिए। इसके लिए आपको ग्रुप में होना जरूरी नहीं है। दूसरी, और इसके बाद जस्ट लास्ट ऑप्शन जब देखते हैं तो लास्ट ऑप्शन में आपको पता चलता है कि चंद्रा ने कोई भी ऑफेंस नहीं किया है, उसने सिर्फ अपने फ्रीडम ऑफ स्पीच को बोला है या जाहिर किया है और अपने एक्सप्रेशंस को दिखाया है, यह उसका फंडामेंटल राइट है। देखिए सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, वकील बनने से पहले, कॉलेज में एंटर होने से पहले, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच का जो एक वो है ना, एक इम्यूनिटी हर कोई चाहता है, किसी को भी एब्सोल्यूट फ्रीडम नहीं मिलता है। अगर आपको किसी एक बंदे को आप फ्रीडम देंगे, ये मेरी जनरल अंडरस्टैंडिंग है, आप भी समझ सकते हैं, एक को अगर फ्रीडम देंगे तो वो दूसरे का फ्रीडम छीनने लग जाएगा, ठीक है। तो फ्रीडम भी एक रेस्ट्रिक्टेड होता है। If you even go for the constitution of India in details after getting admission, when you will be the student of law you can say, otherwise everyone is common to understand about the constitution. लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल से पढ़ेंगे तो एब्सोल्यूट फ्रीडम किसी को नहीं मिला होता। अगर आपको फ्रीडम दे दिया जाएगा तो आप दूसरे का फ्रीडम छीनने लग जाएंगे, तो it will be a clash, ठीक है। तो इस बात को याद रखिएगा, ये मैंने आपको अलग से अपनी अंडरस्टैंडिंग बता दी है, आप भी इसको समझ जाएंगे। तो ऐसा नहीं है फंडामेंटल राइट का हवाला दे करके वो कुछ भी कर सकता है, no, peaceful protest is allowed only, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब यहां पर देखिए ऑप्शंस की जब बात आती है तो आपने सारे ऑप्शंस पढ़े, इसका आंसर होगा सीधा सीधा बी। उसमें सीधी एक स्ट्रेट लाइन दी हुई है, क्या दी हुई है कि चंद्रा ने मिसचीफ का ऑफेंस किया है। अब इसके लिए देख, मैं आपको हर बार बताता हूं कि लीगल प्रिंसिपल को हमेशा ध्यान में रखिए, उससे बाहर मत जाइए। लीगल प्रिंसिपल साफ कहता है कि अगर कोई भी एक्ट कर रहा है, उसको पता है कि उसके इस एक्ट से सामने की प्रॉपर्टी को नुकसान हो सकता है या नहीं भी हुआ है, लेकिन उसने एक्ट किया है, लेकिन नुकसान हो सकता है, और उसको पता है कि इससे सामने वाले की संपत्ति बिल्कुल खत्म हो सकती है, और जानबूझ करके कोई ऐसा एक्ट करता है तो वो मिसचीफ के अंडर में आता है। अब ये सारी चीजें चंद्रा ने जानबूझ करके की, उसे पता था, फिर भी उसने ऐसा किया, तो simple this is the offence of mischief. इससे ज्यादा सोचना ही नहीं है, मैंने एक्सप्लेन भी ज्यादा कर दिया, ठीक है। अब भी थोड़ा कंफ्यूजन है, don't worry about this, I will be bringing some more examples in front of you. अगला example in front of you on the screen. Legal principle वही है, अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ करके ऐसा एक्ट करता है कि किसी भी पब्लिक या किसी की भी प्रॉपर्टी को किसी भी तरीके का डैमेज होता है, उसका डिस्ट्रक्शन हो जाता है, मतलब कि विनाश हो जाता है प्रॉपर्टी का, और या किसी की भी प्रॉपर्टी की वैल्यू घटती है, थोड़ी सी भी घट जाती है, मान लीजिए किसी की कार है, उसको बेवजह लॉस कर दिया, उस पर अटैक कर दिया, उसकी एक तरफ से डेंट पड़ गया, तो डेंट पड़ने से क्या है, गाड़ी चलना बंद नहीं होगी, लेकिन उसकी जो वैल्यू है वो घट गई। इस तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो ऐसा कोई भी एक्ट करता है कि पब्लिक और प्रॉपर्टी को डैमेज होता है, डिस्ट्रक्शन होता है या उसकी वैल्यू घट जाती है, तो ऐसे एक्ट को कहा जाएगा मिसचीफ। ये पहले भी रिपीट किया हुआ है। अब डायरेक्टली हम फैक्चुअल सिचुएशन को देखते हैं, क्योंकि यही है आपका फॉर्मेट, ठीक है। फॉर्मेट जो एग्जाम में आता है यही है और इसी को हमें सॉल्व करना है। अब फैक्चुअल सिचुएशंस को देखते हैं। देखिए, क्यू नाम का एक व्यक्ति है, उसने जेड को कुछ कर्जा दिया था, अब जेड ने उसको चुका नहीं पाया। क्यू ने गुस्से में क्या किया, जेड के जितने भी एसेट उसने बनाए थे उसने सबको डिस्ट्रॉय कर दिया, ये सोच करके कि ये मेरा कर्जा चुका नहीं पा रहा है तो इसने मेरे कर्जे से जो फायदा लिया है उसको भी खत्म कर देता हूं। अब यहां पर सीधा सीधा केस है, कुछ नहीं समझना है, ठीक है। बस उसने जाकर के क्या किया कि उसको अपने जो उसने जो कर्जा दिया था जेड को वो मिल नहीं पा रहा था, तो उसने सोचा कि मैं इसे भी मजे नहीं लेने दूंगा अपने डेप्ट के, तो उसने उसको डैमेज कर दिया। अब यहां पर देखिए सीधा सीधा केस है, आपको क्वेश्चन सामने दिया हुआ है कि क्यू ने मिसचीफ किया है या नहीं किया है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब ऐसे केसेस होते हैं, होते रहते हैं, there are so many cases in the country and in the world as well. लेकिन हमें क्या करना है, हमें अपना काम करना है, हमें मार्क्स चाहिए अपने एग्जाम में एंड वी वांट सिलेक्शन. अब देखते हैं ऑप्शंस। देखिए ऑप्शन सबसे पहला आपके सामने है कि क्यू ने मिसचीफ किया है क्योंकि उसने जानबूझ करके डैमेज किया है जेड को। देखिए आंसर यहीं से क्लियर हो जाता है, इसमें कोई भी ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल सिंपल है। क्यू ने जानबूझ करके नोइंगली किसी की प्रॉपर्टी को डैमेज किया है तो इस डैमेज को क्या कहेंगे, मिसचीफ। आप चाहो तो अपने सेटिस्फेक्शन के लिए बाकी ऑप्शंस को भी देख सकते हो, लेकिन होता क्या है, in the examination you need to save your time. This is the key component in the examination, specially in the competitive और selection type entrance examination, you need to save your time, ठीक है। तो आप चाहो तो आगे भी जा सकते हो, देख सकते हो दोबारा। अगला ऑप्शन दिया हुआ है कि क्यू के लिए क्यू पर केस नहीं हो सकता क्योंकि उस पर पर्याप्त एविडेंस वगैरह नहीं है, वो आप छोड़ दीजिए, जब पुलिस पर केस जाता है तो एविडेंस निकाल लेती है। उसके अलावा और भी दिए हुए हैं कि क्यू को पनिश नहीं किया जा सकता क्योंकि उसने उसका जितना डेप्थ था वो उतना उसने एसेट वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं किया। देखिए यहां पर ऐसी बात चली ही नहीं रही है, सीधी सी बात है। मिसचीफ की लीगल प्रिंसिपल में डेफिनेशन क्या है, knowingly you are going to damage the value of the property और just going to destroy any person और प्रॉपर्टी, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है, वहां पर क्यू को पता था कि जेड की प्रॉपर्टी का वो नुकसान करने जा रहा है और उसने डिस्ट्रॉय कर दिया जानबूझ करके, तो उसने मिसचीफ किया है। इसमें ज्यादा समझने वाली बात क्या है, ठीक है। चलिए इस यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, A is the right option. और आपको एक एग्जांपल देता हूं जिससे कि आपको अब क्लैरिटी से बिल्कुल एक एक बात समझ में आ जाएगी। देखिए अगला एग्जांपल आपके सामने है, यहां पर लीगल प्रिंसिपल्स मैंने आपको दो पॉइंट्स में दिया है। अब प्रेशर में आने की जरूरत नहीं है, कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस भी आ जाते हैं कि आपको लीगल प्रिंसिपल को तोड़ करके दो पॉइंट्स में समझाया गया है।
ओके, तो इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बस आपको पढ़ना है एक एक करके। देखिए सबसे पहले क्या कह रहा है, mischief is an injury to property with the intention of causing wrongful loss to any person और पब्लिक। वही चीज है, उसको दो पॉइंट्स में दे दिया है, ठीक है। मिसचीफ क्या है? एक इंजरी या किसी भी तरीके का डिस्ट्रक्शन है जो आप नोइंगली जानबूझ करके किसी भी पब्लिक या किसी भी पर्सन या किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान करते हो। दूसरा पॉइंट क्या है, लॉस जिस व्यक्ति के साथ किया जा रहा है वो उस प्रॉपर्टी का मालिक नहीं भी हो तो भी चलेगा। मतलब कि जिस इंसान के सामने लॉस हो रहा है या जिस इंसान के नाम पर लॉस हो रहा है वो उसका मालिक हो या ना हो उस प्रॉपर्टी का, ये मैटर नहीं करता है, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन यहां पर थोड़ा सा घुमा करके पॉइंट्स में दे दिया है। बात वही है, definition law of the nation में कभी बदलती नहीं है, ओके, क्योंकि these are the legal definitions. ऐसा नहीं किसी ने भी बनाया और उसने अपने तरीके से बना दिए। Everything must be under the purview of the law of the nation, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एज यूजुअल फैक्चुअल सिचुएशंस को देखते हैं एंड सॉल्व करते हैं अपने नए केस को। देखिए यहां पर केस कह रहा है कि ए, ए ने बी को पांच साल के लिए अपना घर लीज पर दिया, ठीक है, जो जनरल टर्म्स में कहते हैं किराए पर दिया, रेंट पर दिया। आ, एक साल बाद ए को क्या लगता है कि उसको घर की जरूरत है, तो वो क्या करता है कि उससे बी से रिक्वेस्ट करता है कि घर को खाली कर दे, लेकिन बी मना कर देता है। क्यों? क्योंकि लीगली ही इज राइट, उसने पांच साल के लिए लीज पर लिया है। लेकिन ए क्या करता है कि अपनी सनक में कहो या किसी भी जरूरत में कहो, उसने बी से घर खाली करवाने के चक्कर में घर में आग लगा दी। अब घर में आग लगा दी तो बी ने क्या किया कि पड़ोसियों की मदद से कैसे भी करके उस फायर को एक्सटिंग्विश कर दिया, मतलब कि उस फायर को बुझा दिया, जिससे कि पहले वो घर में कोई डैमेज कर पाती आग, उसने उसको बुझा दिया। अब यहां पर यह है फैक्चुअल सिचुएशन, वेरी सिंपल। अब जो आपके सामने पॉइंट्स होंगे उनको पढ़ना है और सही आंसर तक पहुंचना है। चलिए शुरू करते हैं अपनी इन्वेस्टिगेशन। सब कुछ पॉइंट्स विद आंसर आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है। अब आप यहां पर क्या करेंगे, पहले आंसर को हाइड करना। I want you to attempt first as always, ठीक है, इससे आपको अपना लेवल पता चलेगा। And again these are the questions of previous year examinations by which you can check the level of the question in the examination also, ठीक है। तो इसको अपने आप अटेम्प्ट कीजिएगा और इसको देखिएगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है समझने में तो just as usual come to the comment box, I will be there for you twenty four by seven, ठीक है। यहां तक आज का लेक्चर खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी Criminal Law का अगला पार्ट देखेंगे, जो भी जरूरतें होती हैं, किस किस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो बस बने रहिए My Legal Code eLearning पर। Thanks, good luck and bye bye.